नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। मैं आपका दोस्त Girraj. दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज हमारा MCQ पार्ट नंबर 5 है। थोड़ा आज का वीडियो लेट हो गया, लेकिन आपको आज फाइनली वीडियो मिल जाएगा। डेली जो हमारी करंट MCQ series चल रही है, तो ये सभी AGRICULTURE जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे AFO चाहे SADO चाहे REO, SADO, जितने भी एग्जाम्स होते हैं, NFL का हो, कोई सा भी एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक ज़रूर कर दें, जिससे आपको जो दूसरी वीडियो है वो सबसे पहले रिकमेंडेड में आपको दिख जाए। चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आप IBPS-AFO की प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोस्तों अच्छे से, तो आप हमारा लाइव क्लासेस बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि 8 नवंबर से स्टार्ट हुआ है। डेली यहाँ पर 4 आवर्स AGRICULTURE की क्लास चलती है। मॉर्निंग के अंदर 8:30 से 10:30, इवनिंग में 7 से लेकर 9 आपको यहाँ पर सारी चीज़ पढ़ाई जाएगी। Live classes, recorded video plus current affairs plus full length test. इसकी जो वैलिडिटी है वो 1 ईयर की है। या ओनली 3 मंथ के लिए आपको कोर्सेस लेना है तो आप 750 में ले सकते हैं। 200 वीडियो जिसके अंदर आपको मिलेंगी। यहाँ पर आपको फुल लेंथ टेस्ट सीरीज मिलेगी, AGRICULTURE करंट अफेयर्स मिलेगा। ओनली आपको अगर टेस्ट सीरीज चाहिए तो आप 75 मॉक टेस्ट आपको पर्टिकुलरली IBPS-AFO के लिए यहाँ पर हर चीज़ इंक्लूड की जाएगी। फुल लेंथ टेस्ट, आपको करंट अफेयर टेस्ट भी मिलेंगे, यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज भी टेस्ट आपको मिलेंगे। या ओनली आपको current affairs plus mock test आपको लेना है तो आप ये ले सकते हैं दोनों साथ में 551। Only current affairs video plus PDF 300। आप हमारे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे आपको सभी कोर्सेस अवेलेबल हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट IPM किस पर आधारित होता है? IPM relies on. तो IPM जो आधारित होता है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल। देखो भाई, IPM क्या होता है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट क्या होता है कि हमारे जितने भी कंट्रोल मेजर के जो भी स्टडीज होती हैं, जैसे आपने सुना होगा कल्चरल मेथड, ठीक है, mechanical method, then physical method, ठीक है, बायोलॉजिकल मेथड, केमिकल मेथड, ये जितने भी होते हैं इन सभी को अप्लाई करना है और हमको पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है। साथ साथ में एनवायरनमेंट के पोल्यूशन का भी हमको ध्यान रखना है कि एनवायरनमेंट को भी पोल्यूटेड ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। तो इंसेक्ट कंट्रोल करने के लिए जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल, है ना, क्या होता है ETL जिसको हम कहते हैं। तो ये मेन इंपॉर्टेंट होता है। क्या होता है कि ETL वो पॉइंट होता है जहां पर हमको पेस्ट पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की रिक्वायरमेंट होती है कि हम पेस्ट की पॉपुलेशन को, ठीक है, कहां पर जाने से रोक सकें, EIL से, ठीक है। हमको क्या करना है, control measure should be applied to prevent the insect population to reach EIL। हमको क्या करना है, पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है जिससे वो कि EIL economic injury level तक ना पहुंच जाए। अगर वो EIL तक पहुंच जाते हैं तो क्या होता है, वहां पर क्रॉप को लॉस होने लगता है। तो सारा कुछ किस पर डिपेंड होता है, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर डिपेंड होता है, जिसको हम एक्शन थ्रेशोल्ड लेवल भी कहते हैं। आपसे कभी पूछा कि इसको और क्या कहते हैं, इसको हम एक्शन थ्रेशोल्ड लेवल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, एक्शन थ्रेशोल्ड लेवल भी इसको हम कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, question number second, project directorate of biological control is located. Project directorate कहाँ होता है? तो आंसर है बेंगलोर में। इसमें क्या डाउट होता है बहुत सारे स्टूडेंटों को, क्या डाउट होता है कि वो आईपीएम समझ लेते हैं इसको, है ना, क्या समझ लेते हैं वो आईपीएम। तो national research centre for IPM, अगर इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का आपसे पूछते हैं तो आपको आंसर बताना है नई दिल्ली। फरीदाबाद के अंदर है directorate of plant protection quarantine and storage, ये आपको मिलेगा फरीदाबाद के अंदर। और जयपुर में आपको मिलेगा नियाम, क्या मिलेगा आपको नियाम, national institute of agriculture marketing, जिसका पूरा नाम है चौधरी चरण सिंह, ठीक है, सी एस एस, ये आपको मिलेगा ना, पूरा नाम जो है अभी इसका, ये जयपुर के अंदर है नियाम, 98 इसकी इस्टेब्लिशमेंट ईयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है red cotton bug lay its egg on, कि लाल जो कपास बग होती है, लाल कपास बग अंडे कहाँ देती है? तो ये कॉटन का एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है, सकिंग पेस्ट होता है। कॉटन का कैसा है? सकिंग पेस्ट है, सकिंग पेस्ट। तो ये अंडे कहाँ पर देता है भाई? सोइल के अंदर। कहाँ पर देता है? याद रखना, सोइल के अंदर ये एग देता है। उसका जो साइंटिफिक नाम होता है आपको मालूम है, डाइड्रस्कस सिंगुलेटस इसका साइंटिफिक नाम होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है sorghum shoot fly, sorghum shoot fly sorghum के एक मेन इंपॉर्टेंट पेस्ट है जो जिसका साइंटिफिक नाम होता है एथेरिगोना सोकाटा, ठीक है। हम पिछले क्लास के अंदर भी शायद इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोअर सरफेस ऑफ लीफलेट्स, भाई पत्ती की निचली सतह पर अंडे देता है, आपको याद रखना सोरगम सूट फ्लाई जो एग देता है लोअर सरफेस ऑफ लीफलेट्स पर आपको क्या मिलेंगे, आपको यहाँ पर इसके एग मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है indicate which one is the ear head means coast जो सोरगम है, सोरगम का एक पेस्ट होता है ईयर हेड मिड्स, है ना, इसका साइंटिफिक नाम क्या होता है? इसका साइंटिफिक नाम होता है दोस्तों कॉन्टरीनिया सोर्गिकोला। क्या होता है? कॉन्टरीनिया सोर्गिकोला। ये जो होता है ना कैलोकेरस अंगस्टेटस, ये होता है bug, sorghum ear head bug, याद रखना ये किसका नाम होता है? सोरगम ईयर हेड बग का साइंटिफिक नाम होता है। और इसीलिए ओराइजी ये होता है गोल मिर्च का नाम। राइस के अंदर एक पेस्ट होता है गोल मिर्च, आपने सुना होगा, ठीक है, जिसके अंदर हम लास्ट क्लास के अंदर भी डिस्कस किए, silver shoot and onion leaf. और चिलोपार्टिलस ये मेज और सोरगम स्टेम बोरर होता है, मेज और सोरगम का जो स्टेम बोरर होता है उसका साइंटिफिक नाम होता है ये चिलोपार्टिलस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है six, the spotted bollworm is, spotted bollworm जो होता है दोस्तों इसमें साइंटिफिक नेम क्या है? तो एरियास वेटेला, ठीक है, इस एरियास वेटेला जो होता है वो स्पॉटेड बॉलवर्म होता है, ठीक है। एग्जाम में अब यहाँ पर ये आपसे पूछेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछी जाती हैं, क्या इसका जो सिम्टम्स होते हैं कॉटन के अंदर वो होता है फ्लेयर अप स्क्वायर, है ना, फ्लेयर अप स्क्वायर नाम से फ्लेयरिंग स्क्वायर जो सिम्टम्स होता है ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। ये आपको सिम्टम्स अगर पूछा जाए एग्जाम्स के अंदर ये किससे होता है तो आपको बताना है ये एरियास वेटेला से होता है। देखो व्हाइट फ्लाई है, ये किसका नाम होता है? वेमिसिया टेबिका, ये तो है व्हाइट फ्लाई, ये सकिंग पेस्ट होता है, क्या होता है? कॉटन का सकिंग पेस्ट है। हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा ये अमेरिकन वॉलबॉम होता है, कौन सा? अमेरिकन वॉलबॉम होता है, आपको याद रखें अमेरिकन वॉलबॉम होता है। देन इसके बाद पेक्टिनोफोरा गोसिपुला, ये पिंक वॉलबॉम होता है। एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, pink bollworm most important pest है कॉटन का। यहाँ से क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि कॉटन के अंदर डबल सीड फॉर्मेशन है ना, डबल सीड फॉर्मेशन किससे होता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि डबल सीड फॉर्मेशन किससे होता है, तो आप बताएंगे यहाँ पर कि डबल सीड फॉर्मेशन जो होता है पिंक बॉलवॉर्म से होता है। चलिए next question, the vector of rice tungro disease. Rice tungro disease का जो वेक्टर होता है मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन आया है। तो निफोटोटेक्स वायरेसेंस, भाई जो ग्रीन लीफ हॉपर होता है, ग्रीन लीफ हॉपर जो होता है ये क्या होता है, पेस्ट होता है। इसके बाद आपने देखा होगा कि एपिस क्रेसिवोरा, ये जो पेस्ट है ये भी एग्जाम में बहुत पूछते हैं कि ये जो इंसेक्ट है कौन सा, एपिस क्रेसिवोरा एफिड होता है, ये क्या है, एफिड। अब ये किसका एक वेक्टर है, ये होता है काउपी मोजिक, याद रखेंगे आप, काउपी मोजिक जो डिजीज है उसका क्या होता है, वेक्टर होता है ये, ठीक है। बेमेसेट व्हाइट फ्लाई आपको मालूम है, व्हाइट फ्लाई येलो मोजिक जो डिजीज होती है, येलो मोजिक से भिंडी का येलो मोजिक होता है, येलो वैन मोजिक ओकरा है ना, तो येलो मोजिक जो डिजीज होती है, येलो मोजिक उनका पेस्ट होता है। लीप कल जो डिजीज होती है, लीप कल ऐसे कॉटन लीप कल है तो क्या होता है, व्हाइट फ्लाई होता है। इसके बाद टोक्सोपेटेरा, तो देखो टोक्सोपेटेरा एक सिट्रस का पेस्ट होता है, है ना, टोक्सोपेटेरा सिट्रियस, टोक्सोपेटेरा ओरेंटी, इसका जो ये किसका वेक्टर होता है याद रखेंगे आप, सिट्रस के अंदर एक डिजीज होती है वायरल डिजीज ट्रिस्टेजा, कौन सी, ट्रिस्टेजा नाम से है ना, तो ट्रिस्टेजा डिजीज का एक वेक्टर होता है कौन सा, Toxoptera, citrus aphid. Question number आठ है, which one of the following crop has the outbreak of the woolly aphid has been notice. कि रिसेंटली हम ये देख रहे हैं कि हाल ही के कुछ ही दिनों में वूली एफिड का, ठीक है, एक दुष्प्रभाव जो किस फसल में देखा गया है, तो किसमें, शुगर केन के अंदर है ना, शुगर केन के अंदर होता है शुगर केन वूली एफिड। इसका जो साइंटिफिक नाम होता है वो क्या होता है, देखो क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर उसका साइंटिफिक नाम भी है, sugar cane is recently infested by the woolly aphid, तो उसका साइंटिफिक नाम होता है कैराटोवोक्यूना लेनिजेरा। आपको याद रखेंगे इसका साइंटिफिक नाम क्या होता है, कैराटोवोक्यूना लेनिजेरा इसका साइंटिफिक नाम होता है। क्वेश्चन नंबर, अब यहाँ पर ये लिपापिस में ये भी एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है दोस्तों, याद रखेंगे ये मस्टर्ड एफिड होता है, क्या होता है, मस्टर्ड एफिड होता है, इंपॉर्टेंट पेस्ट है ये एफिड, ये भाई है ना एफिड होता है, कॉटन एफिड आपने देखा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, केले का राइजोम बीविल कॉस्मोपोलिटस सोर्डिडस किससे संबंधित है, उसकी फैमिली जो क्या है, ठीक है, बिलोंग्स टू किस फैमिली में आता है। कॉस्मोपोलिटस सोर्डिडस एक क्या है, बनाना का पेस्ट होता है राइजोम बीविल नाम से। तो भाई इसका जो फैमिली होती है वो कौन सी होती है, कर्कुलिनिडी फैमिली है ना, याद रखेंगे आप, कर्कुलिनिडी फैमिली है। Question number eleven, scientific name of sorghum aphid. Sorghum के अंदर एफिड भी एक नाम का पेस्ट है भाई, ये भी होता है, तो इसका जो साइंटिफिक नेम होता है मेलानोप्सिस सेचारी, आपको याद रखेंगे ये इसका सोरगम एफिड का साइंटिफिक नेम है। Question number twelve, the following is the most notorious polyphagous pest, है ना, पॉलीफेगस कौन सा है और साथ साथ में नोटोरियस बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा क्या होता है दोस्तों, एक पॉलीफेगस पेस्ट नोटोरियस है, बहुत ज़्यादा लॉसेस करता है, ठीक है, इसकी जो फैमिली होती है वो नोट है ना, नोक्टिडी फैमिली होती है। चलिए question number thirteen, sorghum peduncles जो होते हैं the holes at the base of sorghum peduncles due to, कि सोरगम के अंदर जो पेडिंकल्स बनते हैं, छोटे छोटे होल्स बन जाते हैं, किसके कारण? सोरगम स्टेम बोरर चिलो पार्टिलस के कारण ऐसा होता है। Question number 14, the ladder shaped scraping on leaves due to, ठीक है, the ladder shaped scraping on leaves due to, ये राइस के अंदर धान की पत्तियों में सीढ़ीनुमा झुर्रियाँ किसके कारण बनती है? तो दोस्तों ये बनती है डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा। राइस हिस्पा जो होता है ना, राइस हिस्पा जो है उसके कारण ये होता है, ठीक है। ये वहाँ की चीज़ें हम पिछली क्लासेस के अंदर डिस्कस भी कर चुके हैं। केस वॉर्म, ये केस वॉर्म है। तो राइस जो हमने अभी एक लेक्चर डाला था, जो हमारी IBPS की जो सीरीज नंबर थर्ड थी, उसके अंदर हम एंटोमोलॉजी की राइस के जो पेस्ट डिस्कस किए थे वहाँ पर ये डिस्कस किए थे। आप एक बार पुराना वीडियो भी देख लें। Question number 15, integument, insect की जो इंटेगुमेंट होती है, जिसको हम बॉडी वॉल भी कहते हैं भाई, किसकी बनी होती है? तो ये बनी होती है किस किस की? Cuticle plus epidermis plus basement, ये तीनों की बनी होती है ना। Cuticle plus epidermis plus basement. Epidermis को हम हाइपोडर्मिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपोडर्मिस भी कहते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट होता है भाई क्यूटिकल, क्योंकि ये क्यूटिकल जो होता है वो काइटिन प्लस प्रोटीन का बना होता है। याद रखना आप, काइटिन प्लस प्रोटीन का बना होता है। क्वेश्चन नंबर 16, मेलीपीड्स, भाई जो मिलीपीड्स होते हैं आर्थ्रोपोडा के किस वर्ग में आते हैं? सेंटीपीड्स मिलीपीड्स होते हैं। तो मिलीपीड्स जो इंसेक्ट हैं किस में आते हैं? कहने का मतलब भाई एक प्रकार का एनिमल है, ठीक है, एनिमल सेल होती है, एक ऑर्गेनिज्म है, एनिमल है ना। तो ये किस आर्थ्रोपोडा के किस क्लास में आता है? तो ये आता है भाई मायरोपोडा या डिप्लोपोडा। आपको याद रखना है मायरोपोडा या डिप्लोपोडा के अंदर आता है। देखो इंसेक्टा में तो इंसेक्ट आएंगे, इसके अंदर तो इंसेक्ट आएगा, क्रस्टेशिया के अंदर क्रैब्स आएंगे, ठीक है, और अरेक्निडा के अंदर टिक्स एंड माइट्स आएंगे, टिक्स एंड माइट्स आते हैं इसके अंदर। तो ये जो आता है मिलीपीड से आता है मायरोपोडा या डिप्लोपोडा के अंदर आता है। Question number 17, an anamorphosis incurred to the following insect. क्या है भाई कि एनामॉर्फोसिस जो है, मैं कहने का मतलब एक प्रकार का मेटामॉर्फोसिस का एब्सेंट होना, ठीक है, जो मेटामॉर्फोसिस होती है उसका एब्सेंट होना किस कीट से संबंधित है, है ना। कि इस, इस वर्ड का मतलब होता है कि मेटामॉर्फोसिस का, मेटामॉर्फोसिस क्या होना, एब्सेंट होना, क्या होना भाई, एब्सेंट। तो भाई मेटामॉर्फोसिस किस में एब्सेंट होती है? तो मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होती है प्रोटूरा के अंदर। देखो प्रोटूरा है ना एक प्रकार का क्या होता है दोस्तों, जब आप इंसेक्ट ऑर्डर पढ़ेंगे ना तो टोटल इंसेक्ट ऑर्डर कितने, 29। तो 29 में से जो चार इंसेक्ट ऑर्डर होते हैं ना वो क्या होते हैं, प्रिमिटिव टाइप होते हैं, ठीक है। आपने नाम सुना होगा उनका, प्रोटूरा, डिप्लूरा, ठीक है, थाइसोन्यूरा और कोलम्बोला। तो चार इंसेक्ट ऑर्डर होते हैं। तो ये चार में से जो प्रोटूरा होते हैं इनके अंदर क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होती है, ठीक है ना। अब आपको डिक्टियोप्टेरा के अंदर आपको कॉकरोच मिल जाएगा, क्या कॉकरोच है, ठीक है। इसके बाद एफिमेप्टेरा के अंदर आपको मिलेगा मे फ्लाइज आती है, कौन आती है, मे फ्लाइज इसके अंदर आती है। कोलिप्टेरा के अंदर वीटल्स एंड वीविल्स आते हैं, कौन आते हैं, वीटल्स एंड वीविल्स आते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 है, ऐसे कीट वर्ग को उदाहरण जिसमें कि निम्फ को नाइट्स कहते हैं। भाई किसके निम्फ को हम नाइट्स कहते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट। देखो क्वेश्चन क्या पूछा है कि example of the insect order which the nymph are called naiads, किसके, किस इंसेक्ट ऑर्डर के निम्फ को हम नाइट्स कहते हैं? तो ओडोनाटा जो होता है ना, ओडोनाटा जिसके अंदर ड्रैगन फ्लाई, ड्रैगन फ्लाई जो आप होंगे, ड्रैगन फ्लाई जिनको हम हेलीकॉप्टर वगैरह कहते हैं लोकल लैंग्वेज, ड्रैगन फ्लाई और डैमसल फ्लाई जो होती है, ड्रैगन फ्लाई, डैमसल फ्लाई, ठीक है, ओडोनाटा, ठीक है। तो ओडोनाटा का जो होना, जो लार्वल स्टेज होती है, निम्पल स्टेज, लार्वल स्टेज कहने का मतलब इनकी जो लार्वल स्टेज है, तो लार्वल स्टेज को दोस्तों क्या कहते हैं हम, ओडोनाटा कहते हैं। क्या कहते हैं? ओडोनाटा, मतलब ओडोनाटा सॉरी लार्वल स्टेज को क्या बोलते हैं, नाइड, ठीक है, क्या बोलते हैं, नाइड कहते हैं। क्लियर, यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, ओडोनाटा। थाइसोन्यूरा आपको पता है भाई सिल्वर फिश आती है, इसके अंदर कौन आता है, सिल्वर फिश आती है, इसके अंदर कौन, सिल्वर फिश आती है। डिप्टेरा जिसके अंदर फ्लाई जाती है, मैगट होता है। अब ये जो हाइमेनोप्टेरा होता है ना, इसके अधिकतर इंसेक्ट तो होते हैं भाई बेनिफिशियल, क्या होते हैं, बेनिफिशियल, है ना, अधिकतर इंसेक्ट तो बेनिफिशियल होते हैं, लेकिन एक हार्मफुल इंसेक्ट होता है मस्टर्ड सोफ्लाई। कौन सा होता है, मस्टर्ड सोफ्लाई, है ना, ये क्या होता है, हार्मफुल इंसेक्ट होता है, ठीक है, मस्टर्ड सोफ्लाई। तो इसका अगर आपसे कभी पूछा कि इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या होती है, अगर इसका आपसे पूछते हैं तो ये ग्रब होता है। क्या होता है इसका जो डैमेजिंग या लार्वल स्टेज ग्रब कहते हैं इसके अंदर। The first longitudinal wings vein, the first longitudinal wings vein is, तो इंसेक्ट के अंदर जो फर्स्ट लॉन्गिट्यूडनल विंग्स वेन होती है वो कौन सी होती है, तो वो होती है कोस्टल वेन। कौन सी होती है, कोस्टल वेन होती है। Question number 20, the pronotum is generally seen in the following. Pronotum नाम के एक स्ट्रक्चर होता है, जनरली आपको प्रोथोरैक्स में मिलेगा। कहाँ मिलेगा, प्रोथोरैक्स जो रीजन होता है जनरली, कहाँ पर प्रोथोरैक्स जो रीजन होता है वहां पर एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है, प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, प्रोथोरैक्स के अंदर, उसे हम कहते हैं प्रोनोटम। ये आपको मिलेगा कॉकरोच के अंदर। किसमें मिलेगा आपको, कॉकरोच के अंदर आपको देखने को मिलेगा। Question number 21, stylets are present in the mouth parts following, ठीक है, स्टाइलेट किस वर्ग के कीट के मुखांग में पाए जाते हैं? तो स्टाइलेट्स दोस्तों किसमें होते हैं, जो सकिंग पेस्ट होते हैं ना, sucking pest, piercing and sucking pest जो होते हैं, जिसके अंदर piercing and sucking type mouth parts होते हैं, तो उसके अंदर आपको क्या मिलेंगे, तो आंसर स्टाइलेट। अब यहाँ पर हमको देखना है सकिंग पेस्ट कौन सा है, तो कॉटन बग। तो भाई ये जो बग है आपको पता है हेमीप्टेरा में आती है। हेमीप्टेरा के जो पेस्ट होता है अधिकतर क्या होते हैं, सकिंग पेस्ट। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, बग। कॉकरोच जो होता है आपको पता है भाई chewing and biting type mouth parts मिलेंगे। वीवल्स, वीटल्स, इनके अंदर तो कौन से होते हैं, चेविंग एंड बाइटिंग टाइप, तो यहाँ पर तो होगा नहीं। स्टाइलेट्स आपको मिलेगा जिन पेस्ट, सकिंग पेस्ट के अंदर, तो सकिंग पेस्ट कौन सा होता है, तो बग होता है। Question number 22, sting in workers honey bee is modified form. अब आपको पता है कि जो वर्कर हनी बी होती है उसके अंदर स्टिंग होता है जो काट लेता है, आपको पता है, ठीक है, वर्कर हनी बी होना डंक जिसको हम कहते हैं, श्रमिक मधुमक्खी में जो डंक होता है किसका एक मॉडिफाइड फॉर्म है, तो वो ओविपोजिटर का होता है। जो भाई क्वीन होती है उसके अंदर तो ओविपोजिटर होता है भाई, एग देने में हेल्प करता है। तो स्टिंग जो होता है वो किसका मॉडिफाइड फॉर्म होता है, ओविपोजिटर का एक मॉडिफाइड फॉर्म होता है। Question number 23, supra oesophageal ganglion is also called. Supra ठीक है, आइसोफेलेंजियल गैंग्लियन जो होता है इसका दूसरा नाम क्या है? तो आंसर है ब्रेन। इंसेक्ट का जो ब्रेन होता है, इंसेक्ट के ब्रेन के अंदर एक गैंग्लियन होता है, सिंपल एक फाइबर होता है, नर्व फाइबर, जिसका नाम होता है सुप्रा इसोफेलेंजियल गैंग्लियन। सिंपल एक नर्व फाइबर होता है जिसको हम ब्रेन भी कहते हैं। Question number 24, corpora cardiaca secrete the following in insect. Corpora cardiaca का किससे क्या सीक्रेट करती है इंसेक्ट के अंदर, किसका सीक्रेशन करती है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर दोस्तों हार्मोन का। किसका? हार्मोन का। अब देखो ये खुद का कोई हार्मोन नहीं होता इसका, है ना। अगर आप इंसेक्ट का आप एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में बात करते हैं, इंसेक्ट का जो एंडोक्राइन सिस्टम होता है दोस्तों उसके बारे में अगर बात करेंगे हम तो क्या होता है एंडोक्राइन सिस्टम? तो यहाँ पर एक NSC सेल होती है, कौन सी? NSC cell, neuro secretory cells होती हैं, इनसे एक हार्मोन निकलता है, कौन सा? ब्रेन हार्मोन। NSC सेल जो होती है इनसे निकलता है ब्रेन हार्मोन। ये जो ब्रेन हार्मोन होता है, ठीक है, निकलने के बाद, ठीक है, कॉर्पोरा कार्डिया इसका स्टोरेज करती है। क्या याद, या आपको याद रखना है कि कॉर्पोरा जो कार्डिया होती है, कॉर्पोरा कार्डिया क्या करती है, इस ब्रेन हार्मोन को स्टोरेज करती है और फर्दर ब्लड के अंदर ये रिलीज करता है ना। क्या होगा, न्यूरो सिक्रेटरी सेल्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, ब्रेन हार्मोन का सीक्रेशन करती है। सीक्रेशन करने के बाद जो हार्मोन होता है वो कहाँ पर स्टोर होता है, कॉर्पोरा कार्डियका में, और कॉर्पोरा कार्डियका फिर ब्लड के अंदर फर्दर रिलीज करती है। तो ये क्या करती है, हार्मोन का रिलीज करती है ना। ये खुद का इसका कोई हार्मोन नहीं है, ठीक है। चलिए आपको मालूम है कॉर्पोरा एलाटा जो होते हैं भाई, कॉर्पोरा एलाटा जो जुवेनाइल हार्मोन का सीक्रेशन करती है, और इसके बाद एक ग्लैंड होती है जिसका नाम होता है पीटीएच ग्लैंड, पीटीएच प्रोथोरेसिक ग्लैंड जो होती है ये एक्डाइसन हार्मोन का, जो एक्डाइसन हार्मोन होता है ना, मोल्टिंग हार्मोन, उसका सीक्रेशन करती है। और कॉर्पोरा एलाटा जो होती है, कॉर्पोरा एलाटा, तो कॉर्पोरा एलाटा जो है आपको याद रखेंगे, कॉर्पोरा एलाटा जो है इसका जुवेनाइल हार्मोन, ठीक है, कौन सा हार्मोन, जुवेनाइल हार्मोन का सीक्रेशन करती है। Question number 25, secondary wingless insect का एग्जाम्पल कौन है? तो भाई इसका आंसर होता है कि बाद में जो अपने विंग्स को रिमूव कर देता है हेड लाउस, ठीक है, जुए जो होते हैं वो। Hindgut of insect also known है। अब भाई इंसेक्ट के अंदर आपको पता है कि जो एलिमेंट्री कैनाल होती है, एलिमेंट्री कैनाल जो है, ठीक है, उसके तीन पार्ट होते हैं। एक होता है भाई फोरगट, क्या होता है, फोरगट होता है, एक होता है मिडगट, कौन सा होता है मिडगट, और एक होता है हाइंडगट, एक और कौन सा होता है हाइंडगट होता है। अब ये जो फोरगट, मिडगट, हाइंडगट, यहाँ पर पूछ रहे हैं कि हाइंडगट को और क्या कहते हैं, तो हाइंडगट को भाई अपने ना प्रोक्टोडियम भी कहते हैं, और जो फोरगट होता है इसको हम स्टोमोडियम कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टोमोडियम। आपको याद रखेंगे इसको क्या कहते हैं हम, स्टोमोडियम कहते हैं। मिडगट जो होता है उसको हम वेंट्रिकुलस कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम वेंट्रिकुलस कहते हैं, ठीक है। गिजार्ड जो होता है ना, gizzard is a part of the foregut, foregut के पार्ट होता है, ठीक है। चलिए question number 27, example of the exopterygote insect order with a pupal instar in life cycle. ठीक है कि भाई एक्सोप्टेरिगोट्स बताना है जिसकी लाइफ साइकिल प्यूपल एक इंस्टार स्टेज होती है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको क्या है, देखो यहाँ पर क्या क्या है, थाइसोन्यूरा है, हेट्रोप्टेरा है, ओडोनाटा, कोलिपोटेरा। हमको बताना है एक्सोटेरिगोट, ठीक है, यहाँ पर लिखा है एक्सोटेरिगोट है ना, तो इसका करेक्ट आंसर आपको क्या मिलेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है थाइसोन्यूरा। ठीक है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है थाइसोनोप्टेरा। सॉरी क्या है? थाइसोनोप्टेरा का जिसको थ्रिप्स का ऑर्डर है, किसका? थ्रिप्स का एक इंसेक्ट ऑर्डर है थाइसोनोप्टेरा, इसका करेक्ट आंसर है। Question number 28, the spider ticks mites belongs to the Arthropoda class. Arthropoda की किस क्लास में? अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि जो अरेक्नेडा क्लास होती है उसके अंदर क्या आते हैं? टिक्स, माइट्स, स्पाइडर्स आते हैं। Question number 29, example of the primary wingless insect in which the wings were never developed. तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों प्रोटूरा जो होता है, क्या होता है? प्रोटूरा, जिसके अंदर क्या होता है? प्राइमरी विंगलेस इंसेक्ट होते हैं। मैंने आपको बताया कि जो प्रिमिटिव टाइप्स होते हैं एटेरिगोट्स, कौन से वाले? एटेरिगोट जो होते हैं, एटेरिगोट्स के अंदर आपको चार इंसेक्ट ऑर्डर आएंगे। प्रोटूरा आएगा, ठीक है, प्रोटूरा के बाद आपको मिलेगा थाइसोन्यूरा, यहाँ पर है ना, थाइसोन्यूरा आपको मिलेगा, थाइसोन्यूरा, ठीक है, थाइसोन्यूरा का आपको बाद मिलेगा यहाँ पर आपको एक मिलेगा प्रोटूरा, थाइसोन्यूरा, एक कोलम्बेला और डिप्लोडिया है ना, डिप्लूरा, डिप्लूरा, डिप्लूरा के बाद आपको मिलेगा कोलम्बोला। तो ये चार इंसेक्ट ऑर्डर जो होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है प्रोटूरा। क्वेश्चन नंबर 30 है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 है, the cockroach belongs to the order Dictyoptera is a typically an arthropod insect has. ठीक है कि भाई कॉकरोच जो होता है, ठीक है ना, कॉकरोच जो है किस ऑर्डर में आता है? डिक्टियोप्टेरा, जो कि एक प्रकार का आर्थ्रोपोडा की तरह होता है। इसमें भाई क्या कौन से लक्षण होते हैं? कॉकरोच डिक्टियोप्टेरा का गण का कीट है जिसमें आर्थ्रोपोडा कीट का निम्न प्रारूप पाया जाता है। कि आर्थ्रोपोडा जैसे इसके अंदर कौन सा कैरेक्टर्स होता है? तो यहाँ पर होता है कि large anal lobe in hind wings. ठीक है, आपको क्या याद रखना है कि large anal lobe in hind wings. दोस्तों थोड़ा वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया था, इसलिए अगर मैं डिजिटल बोर्ड पर इसको बनाता तो फिर ये जीबी में बनती, इसको अपलोड करने में रात को 2 बज जाती, तब तक आप सो जाते, इंतजार कर रहे होंगे। इसलिए मैंने सोचा कि आप उसको, है ना, आप जो वेट कर रहे थे आपको भाई क्वेश्चन चाहिए। देखो आपको क्या चाहिए क्वेश्चन, हाँ डिजिटल बोर्ड पर हम बनाते थोड़ा उस पर अच्छा और लगता है, लेकिन अब पर्टिकुलर देखो मैंने जो हमारा ऑब्जेक्टिव है वो आपको क्वेश्चन देना है ना, मैंने हमारा ऑब्जेक्टिव है क्वेश्चन है ना, कि किस प्रकार से आपको कैसे क्वेश्चन डेली सीरीज दी जाए। तो भाई आपका जो वीडियो है तैयार हो चुका है, आपको मिलने वाला है। तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आपको कल से फिर डिजिटल बोर्ड के अंदर सारे वीडियो जो रेगुलर हैं वो आपको मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।